My dear student, कैसे हो सब लोग? एकदम बढ़िया हो। वेल, 11th class के फर्स्ट चैप्टर chemistry का जो फर्स्ट चैप्टर है some basic concept of chemistry, उसमें मैं आप लोगों का फिर से स्वागत करता हूं। इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कंसंट्रेशन की। देखो कंसंट्रेशन होता क्या है, कंसंट्रेशन को रिप्रेजेंट करने के कई सारे तरीके भी होते हैं, उन सब के तरीके की बात करेंगे, जिसमें पहला तरीका होता है मोलैरिटी, दूसरा तरीका होता है मोलैलिटी, तीसरा तरीका होता है मोल फ्रैक्शन, फोर्थ मेथड होता है फॉर्मेलिटी और एक और होता है, अ, नॉर्मेलिटी। ओके, इन सारे तरीकों के बारे में हम वन बाय वन बात करेंगे। कुछ तरीके कंसंट्रेशन को रिप्रेजेंट करने के 11th में है, कुछ तरीके 12th में है। जैसे यहाँ पर हम बात करेंगे मोलैरिटी क्या होता है, मोलैलिटी क्या होता है और मोल फ्रैक्शन क्या होता है। नॉर्मेलिटी के बारे में हम 12th class का सॉल्यूशन चैप्टर पढ़ेंगे, वहाँ पर बात करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए बताते हैं कंसंट्रेशन क्या होता है। देखो कंसंट्रेशन क्या होता है, <clears throat> पहले सॉल्यूशन आप लोगों को पता होना चाहिए कि सर सॉल्यूशन क्या होता है, कि जब हम किसी सॉल्यूट को सॉल्वेंट में डिसॉल्व कर देते हैं या जो होमोजीनियस मिक्सचर होता है टू और मोर, uh, थिंग्स का, that is called a solution. छोटी-छोटी क्लासों में 9th में 10th में आप लोगों को ये बात पढ़ाई जाती है। अगर आप लोगों को सॉल्यूट, जैसे मान लो हम आपके घर पे आए कभी और आपसे कहें, आप हमसे पूछोगे ना कि सर आपके लिए हम क्या लाएं, चाय लाएं, ठंडा लाएं, गर्म लाएं, क्या लाएं, तो वैसे तो हम मना कर देंगे, लेकिन फिर भी चलो मूड हुआ तो हम कह देंगे चलो एक कप चाय बना लाइए। तो जब आप चाय बन, चाय क्या है, टी एक सॉल्यूशन है जिसमें आप, अ, सॉल्यूट क्या होता है, शुगर, शुगर को आप डिसॉल्व करते हो भाई मिल्क में, और फिर, अ, टी लीफ, चाय पत्ती, पता नहीं क्या क्या, हरा धनिया, लाल मिर्च सब डाल के आप मेरे लिए एक कप चाय बना के ले आओगे, ठीक है। तो जो आपने डिसॉल्व किया है सॉल्यूट, उसका अमाउंट आपको पता होना जरूरी है या नहीं जरूरी है। मान लीजिए आपने एक कप चाय बना रहे हो और डाल दी उसमें एक किलो चीनी, तो चाय अच्छी नहीं बनेगी, और आपने एक दाना चीनी का डाला तब भी चाय अच्छी नहीं बनेगी। Means you should know the proper amount of solute that is present in the solution. Solution में सॉल्यूट का अमाउंट कितना डिसॉल्व करना है ये बात आपको पता होनी चाहिए, और amount of solute present in the solution is called concentration of the solution. किसी भी सॉल्यूशन में जो आप सॉल्यूट का अमाउंट डिसॉल्व करते हो उसी अमाउंट को हम क्या कहते हैं, कंसंट्रेशन। तो आप लिख भी सकते हो the amount of solute present in the solution is called concentration. इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अब बात करते हैं कंसंट्रेशन को रिप्रेजेंट कितने तरीके से किया जाता है। हालांकि बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन हम यहाँ पर जो मतलब के हैं उन्हीं को बात करेंगे। सबसे पहला जो तरीका है वो है हमारे पास में मोलैरिटी। ओके, मोलैरिटी क्या होता है, चलो पहले तो ये समझ लो कि मोलैरिटी क्या है, कंसंट्रेशन को रिप्रेजेंट करने का एक तरीका है। It is a method to represent concentration of the solution. Okay, mole, mole concept के बारे में हम पहले वाली वीडियो में बात कर चुके हैं, यहाँ पर उसके बारे में हम डिटेल में नहीं बताएंगे। मोलैरिटी को डिफाइन करने के लिए आप लोग लिख सकते हो the number of mole of solute present in solution. Okay, या सिंपल दो वर्ड ध्यान रखो, मोल पर लीटर। आप अगर इन दो वर्ड को ध्यान रखोगे मोलैरिटी के लिए तो यह इन दो वर्ड से आप लोग समझ जाओगे मोलैरिटी को। लेकिन मोल क्या है? मोल ध्यान रखें सॉल्यूट के हैं। मोल किसके हैं? सॉल्यूट के हैं। और ये लीटर किसका है? सॉल्यूशन का है। ठीक है, तो आप डेफिनेशन को ऐसे भी लिख सकते हो, number of mole of solute present in per litre of solution, मतलब एक लीटर सॉल्यूशन में आपने सॉल्यूट के कितने मोल डाले हैं उसी को हम कहते हैं मोलैरिटी ऑफ द सॉल्यूशन। जैसे मान लीजिए अगर मैं ग्लूकोज की बात करूं, जैसे ग्लूकोज का मास होता है 180, ठीक है, ग्लूकोज का जब आप मोलर मास कैलकुलेट करोगे तो आपको पता चलेगा 180 ग्राम। ग्लूकोज का फॉर्मूला सब लोगों को पता है C six H twelve O six, right. अगर आपने क्या किया, 550 ग्राम ग्लूकोज को डाल दिया है, प्रेजेंट है एक लीटर सॉल्यूशन में, 550 ग्राम ग्लूकोज प्रेजेंट है किसमें, 1 लीटर सॉल्यूशन में। तो पूछा जाए कि भाई मोलैरिटी बताओ, तो उसमें आप बोल देंगे 3। जो सॉल्यूशन की मोलैरिटी होगी वो कितनी होगी, क्योंकि 540 का मतलब कितना हो गया, 3 मोल हो गए। 1 मोल का मतलब 180 ग्राम है, तो 540 ग्राम में कितने मोल हो जाएंगे, 3 मोल हो जाएंगे, राइट। तो मोलैरिटी को एक तो ये तरीका है हम ओरली सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन एक तरीका और भी है, मोलैरिटी को हम डिफाइन कर सकते हैं। डिफाइन तो हमने कर लिया है, मोलैरिटी के हम फॉर्मूला बना सकते हैं कि मोलैरिटी का एक बढ़िया सा प्यारा सा सर फॉर्मूला बनाइए जिससे हम क्वेश्चनों को आसानी से कर सकें। तो मोलैरिटी होता है नंबर ऑफ मोल, लेकिन ध्यान रखें ये मोल सॉल्यूट के हैं, ये बात भी ध्यान रखना जरूरी है। स्टूडेंट कभी-कभी भूल जाते हैं, वो सिर्फ इतना ध्यान रखते हैं कि number of mole in per litre of solution. तो ये याद रखो कि नंबर ऑफ मोल किसके हैं, इन, अ, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, ठीक है। सॉल्यूशन का वॉल्यूम ध्यान रखें, लीटर में होना चाहिए, मिलीलीटर में नहीं होना चाहिए। मोल क्या होता है भाई? मोल को हम बोलते हैं given mass upon molar mass. Mole को हम क्या बोलते हैं, given mass upon molar mass. और वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, राइट, किसमें, लीटर में। Given mass upon molar mass. देखो ये given mass upon molar mass जो बात लिख रहे हैं ना हम, ये ध्यान रखें ये जो दोनों बातें हैं ये सॉल्यूट के बारे में है। ये किसके बारे में है, सॉल्यूट के बारे में है, इस बात को ध्यान रखना। वॉल्यूम ऑफ solution. अगर आपको वॉल्यूम एम एल में गिवन है, मिलीलीटर में गिवन है, तो आप क्या करोगे उसमें अपॉन थाउजेंड करोगे, अपॉन थाउजेंड कहाँ पहुँच जाएगा, ऊपर पहुँच जाएगा। तो ये हमने मोलैरिटी के बारे में एक फॉर्मूला बना लिया कि molarity equal given mass upon molar mass into volume of solution. अगर वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन लीटर में है तो इस थाउजेंड को आप मत लगाइएगा, अगर वॉल्यूम एम एल में है तो इस थाउजेंड को आप लगाइएगा। और मोलैरिटी को, मोलैरिटी को कैपिटल एम से रिप्रेजेंट किया जाता है, ये बात आप लोगों को याद रखनी है। अब अगर हम एसआई यूनिट की बात करें मोलैरिटी की, मोलैरिटी की यूनिट क्या होगी, ठीक है, तो उसके बारे में बात कर लेते हैं। भाई यहाँ से देखिए नंबर ऑफ मोल, मोल के लिए मोल लगा लीजिए, वॉल्यूम की यूनिट क्या होती है, लीटर, ठीक है, तो आप ऐसे भी लिख सकते हो मोल लीटर इनवर्स। तो ऐसा यूनिट ऑफ, अ, मोलैरिटी क्या होती है, मोल पर लीटर या मोल लीटर इनवर्स। इसको हम कैपिटल एम भी लिख देते हैं, ठीक है। कैपिटल एम का मतलब ध्यान रखेंगे, chemistry में कैपिटल एम का मतलब क्या है, molarity, right. One important thing about molarity कि molarity is affected by temperature. Molarity क्या होती है, अगर सॉल्यूशन का टेम्परेचर आप कम या ज़्यादा करोगे, जैसे कोई भी सॉल्यूशन बनाओ उसका टेम्परेचर आप कम कर सकते हो, फ्रीजर में लाके उसे फ्रीज करोगे तो टेम्परेचर कम हो जाएगा, गर्म करोगे तो टेम्परेचर ज़्यादा हो जाएगा। तो molarity is affected by temperature. क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखो वॉल्यूम है, जब आप किसी भी चीज़ को गर्म ठंडा करते हो तो वॉल्यूम चेंज होता है, गर्म करते हैं तो वॉल्यूम एक्सपेंड होता है, ठंडा करते हैं मतलब टेम्परेचर कम करते हैं तो वॉल्यूम डिक्रीज होता है। इसीलिए मोलैरिटी भी टेम्परेचर से अफेक्टेड हो जाती है। आप टेम्परेचर को इंक्रीज या डिक्रीज करोगे तो molarity of the solution will also get change. तो ये हुआ मोलैरिटी के बारे में कुछ थ्योरेटिकल बातें, ध्यान रखो। अब लेते हैं हम कुछ न्यूमेरिकल्स जिससे इस, ये जो मोलैरिटी का टॉपिक है एकदम फटाफट से एकदम बढ़िया से क्लियर हो जाए। पहला क्वेश्चन है student, 49 gram of H two S O four are present in 100 M L of solution. 49 H two S O four को 49 ग्राम, 49 ग्राम H two S O four को आपको प्रेजेंट किया गया है किसमें, 100 एम एल ऑफ सॉल्यूशन में, ठीक है। तो आपको बताना है find the molarity of the solution. तो देखो मोलैरिटी का मैंने अभी अभी आपको फॉर्मूला सिंपल सा बताया हुआ है कि मोलैरिटी इक्वल क्या होता है। ध्यान रखें मोलैरिटी को हम कैपिटल एम से रिप्रेजेंट करते हैं। मोलैरिटी इक्वल क्या होता है, given mass upon molar mass into volume of solution. Check करो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन किसमें दे रखा है, एम एल में दे रखा है तो आप यहाँ पर 1000 लगाएँगे। अगर वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन लीटर में दे रखा होता तो 1000 आप नहीं लगाते। सिंपल कैलकुलेशन कर दो। गिवन मास कितना है सॉल्यूट का, 49। एच टू एस ओ फोर का मोलर मास जब आप कैलकुलेट करोगे स्टूडेंट, मोलर मास कैलकुलेट आप लोगों को सबको करना आता है, हम बहुत ज़्यादा इसमें आप लोगों से, अ, एक्सपेक्टेशन रखते हैं कि आप लोग मोलर मास को कैलकुलेट कर लोगे। एच टू एस ओ फोर का मोलर मास आप कैलकुलेट करोगे तो ये आएगा 98। ओके, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन गिवन है क्वेश्चन में 100 एम एल, 1000 आपको यहाँ पर लगाना ही है। तो इससे ये कैंसिल आउट हुआ 2 टाइम, इससे ये 10 टाइम, तो सॉल्यूशन की मोलैरिटी आ गई 5 एम। मतलब 1 लीटर सॉल्यूशन में कितने मोल होंगे, 5 मोल प्रेजेंट होंगे एच टू एस ओ फोर के। एक क्वेश्चन और लेते हैं, चलो फटाफट से। क्वेश्चन ये है, how, uh, sorry, calculate the molarity of the N A O H solution. आपको मोलैरिटी कैलकुलेट करनी है। Prepared by dissolving 4 gram of enough water to prepare 250 ml of solution. मतलब 4 ग्राम NaOH को डिसॉल्व किया गया है 250 ml ऑफ सॉल्यूशन में, तो आपको molarity of the solution calculate करनी है। तो फिर से मोलैरिटी का फॉर्मूला आप लोगों के सामने लिखा हुआ है, ये यहीं पर हम कैलकुलेशन करेंगे, इसको रफ कर देते हैं बस, ठीक है। आप लोग सबसे पहले फॉर्मूले को अच्छे से याद करके रखें कि फॉर्मूला क्या होता है। Given mass upon molar mass into volume of solution. ML में है तो 1000 लगाना है, एमएल में नहीं है लीटर में है तो 1000 नहीं लगाना है। तो चलो बता दो फटाफट से, गिवन मास कितना है, 4 ग्राम। मोलर मास कितना है, NaOH का मोलर मास कैलकुलेट करना पड़ेगा भाई। सोडियम का मोलर मास कितना होता है 23, ऑक्सीजन का होता है 16, हाइड्रोजन का होता है 1। तो मोलर मास कैलकुलेट होके आया 40, राइट। वॉल्यूम आपको कितना गिवन है, 250 एम एल में है, और जब एम एल में है तो फिर 1000 तो लगाना पड़ेगा। इसे कैंसिल आउट हुआ 4 टाइम, इसे कैंसिल आउट हुआ 10 टाइम, 4 को 10 से डिवाइड करेंगे तो 0.4 एम। तो इस तरह से चलो एक क्वेश्चन और ले लेते हैं, आप भी क्या याद रखोगे, है ना। तो क्वेश्चन ये है, कहाँ गया क्वेश्चन, ये रहा। Calculate the molarity of solution of ethanol if 23 gram of ethanol present in 500 ml of solution. 23 gram ethanol को प्रेजेंट किया गया है 500 ml ऑफ सॉल्यूशन में, ठीक है। तो जरा फटाफट से फॉर्मूला लगाइए और आंसर पाइए। क्या कहा हमने? फॉर्मूला लगाइए और आंसर पाइए। तो चलो पाते हैं आंसर को। गिवन मास कितना है? 23 ग्राम। मोलर मास इथेनॉल का जब आप मोलर मास कैलकुलेट करोगे student, C two H five O H twelve to जा twenty four, five one six and sixteen, तो कितना होगा ये? 24 प्लस 22। जब आप इसको कैलकुलेट करोगे तो ये हुआ 46। वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन कितना दे रखा है? 500 एम एल। एम एल में है तो फिर 1000 लगाना ही पड़ेगा। इसे ये 2 टाइम, इसे ये 2 टाइम, 2 से 2 कट गया, तो मोलैरिटी सॉल्यूशन की कितनी आ गई स्टूडेंट? 1 एम। इस तरह से आप मोलैरिटी के क्वेश्चन को आसानी से कर सकते हो। लेकिन मोलैरिटी के बारे में हम एक बात आपसे और करना चाहेंगे, ठीक है। एक छोटी सी बात, मोलैरिटी की एक इक्वेशन होती है, उसके बारे में भी हम आपसे बात करेंगे। जैसे माना आप लोगों ने एक बीकर लिया, ठीक है, इसमें आपने 2 मोल डाल दिए हैं ग्लूकोज के, C six H twelve O six, ठीक है, 2 मोल ग्लूकोज आपने इसमें डाल दिया है आसानी से। तो सॉल्यूशन ले लो, या चलो 1 मोल ही डालो, 1 मोल प्रेजेंट है, इसका जो सॉल्यूशन है, वॉल्यूम है सॉल्यूशन का, वो कितना है? 1 लीटर। अब आपने क्या किया, इसमें पानी मिलाया, क्या मिलाया? पानी, वाटर मिलाया, और आपने वॉल्यूम को मान लीजिए 3 लीटर कर दिया। आपने ग्लूकोज नहीं डाला है सॉल्यूशन में, सिर्फ क्या डाला है? पानी डाला है। और, अ, सॉल्यूशन का जो वॉल्यूम है वो कितना हो गया अब? 3 लीटर हो गया। तो अब बताओ सॉल्यूशन की मोलैरिटी क्या होगी। क्वेश्चन समझ गए? पहले आपने क्या किया, पहले 1 लीटर पे 1 मोल प्रेजेंट था तो मोलैरिटी कितनी थी होगी? थी 1 एम। लेकिन अब आपने क्या किया हुआ है, इस पूरे सॉल्यूशन में पानी डाला और वॉल्यूम कर दिया पानी मिला के 3 लीटर। तो आपको बताना है इस सॉल्यूशन की मोलैरिटी क्या होगी। इस कंडीशन में स्टूडेंट हम एक आपको फॉर्मूला बता रहे हैं, M one V one equal M two V two, और इसको हम बोलते हैं मोलैरिटी इक्वेशन, राइट। क्या बोलते हैं? Molarity equation. पहले एम वन वी वन मतलब फर्स्ट कंडीशन में मोलैरिटी कितनी है? 1, और वॉल्यूम कितना है? 1। बाद में मोलैरिटी आपको पता करनी है, वॉल्यूम कितना है? 3। तो अब जो मोलैरिटी होगी वो कितनी हो जाएगी? 1/3। ओके, इस तरह के क्वेश्चंस भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलो एक क्वेश्चन ले भी लेते हैं ऐसा, अगर आप लोगों के ये बात क्लियर हो जाए। A bottle contain 500 M L of 2.4 M H C L. एक बॉटल है, इसमें बोला गया है क्या क्या है भाई, 500 एम एल मतलब वॉल्यूम इसमें गिवन है 500 एम एल, Two point four M H C L, और जो एच सी एल का सॉल्यूशन है उसकी मोलैरिटी गिवन है टू पॉइंट फोर एम, ठीक है। How much water is added to make solution one point six M. अब इसमें कितना पानी मिलाया जाए, ठीक है, कि सॉल्यूशन की जो मोलैरिटी है वो वन पॉइंट सिक्स आ जाए। समझ गए बात को? अब इसमें कितना पानी मिला दिया जाए कि सॉल्यूशन की मोलैरिटी कितनी हो जाए, वन पॉइंट सिक्स। तो मान लो एक्स एम एल आपने पानी और मिला दिया, आपने कितना पानी मिला दिया, एक्स एम एल। तो अभी भी मैंने फॉर्मूला क्या बताया था, M one V one equal M two V two. Molarity पहले कितनी है टू पॉइंट फोर, पहले वॉल्यूम कितना है फाइव हंड्रेड, मोलैरिटी बाद में कितनी है वन पॉइंट सिक्स। अब वॉल्यूम कितना होगा, ध्यान दो, पहले फाइव हंड्रेड था, एक्स एम एल आपने और मिलाया है पानी, तो अब टोटल वॉल्यूम कितना हो जाएगा फाइव हंड्रेड प्लस एक्स। इसको कैलकुलेट करिए, यहाँ से डेसिमल हटाया, यहाँ से डेसिमल हटाया, टेन से टेन कैंसिल आउट, एट थ्री जा एट टू जा, टू से ये two fifty time cancel out, two fifty three जा कितना होता है seven fifty, seven fifty equal five hundred plus x. और जब आप इसको कैलकुलेट करोगे तो एक्स आ गया टू हंड्रेड फिफ्टी एम एल। मतलब आपको इसमें two hundred fifty M L of water मिलाना चाहिए, जिससे आप आसानी से बता पाओगे कि सॉल्यूशन की जो मोलैरिटी है वो कितनी हो जाएगी वन पॉइंट सिक्स एम। तो ये मोलैरिटी के बारे में कुछ क्वेश्चन हमने बताए, कुछ क्वेश्चन आप करो, अपनी अपनी बुक ओपन करो और बुक में से मोलैरिटी के क्वेश्चंस को खुद करने की कोशिश करो।